हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल में। दोस्तों, आज हम एक नई train के बारे में बात करने वाले हैं, जिसको हम लोग Chennai express के नाम से भी जानते हैं, जो कि मुंबई के छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस से चलकर चेन्नई सेंट्रल को जाती है। दोस्तों, इस train का नाम भी मुंबई छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस से Chennai Central Express और साथ ही साथ Chennai express भी रखा गया है। दोस्तों, इसका नंबर है one one zero four one, ग्यारह जीरो इकतालीस। दोस्तों, ये वाया पूना जंक्शन, सोलापुर, वाड़ी, रायचूर, गुत्ती, रेणिगुट्टा और अरकोणम जंक्शन होते हुए चेन्नई सेंट्रल को पहुंचती है। तो दोस्तों, ये महाराष्ट्र के मुंबई से चलकर आप देख सकते हैं तमिलनाडु के चेन्नई को जाती है, जो कि बहुत से स्टेशनों को कवर करती है। तो इस train के बारे में हम संपूर्ण जानकारी प्राप्त करेंगे, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। दोस्तों, यहाँ पर मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए, जिससे कि आपको ट्रेनों के बारे में बहुत सारी रोचक जानकारियाँ हमारे इस चैनल पर मिलती रहें। दोस्तों, सबसे पहले हम इसके बारे में एक संक्षिप्त जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसका जो ट्रेवल टाइम है वो 26 घंटे 20 मिनट का है, यानी कि दोस्तों यह मुंबई से चलकर चेन्नई को जाने में 26 घंटे का समय लेती है और जिसमें ये 34 स्टेशनों पर रुकती है। वैसे तो बीच में बहुत सारे स्टेशन आते हैं, लेकिन इसका जो रेलवे के द्वारा स्टॉपिंग स्टेशन निर्धारित किए गए हैं वो चौंतीस ही रखे गए हैं। दोस्तों, इतनी में यह बारह सौ अठहत्तर किलोमीटर की दूरी तय करती है और इसकी यदि एवरेज स्पीड निकाली जाए तो वो 48 किलोमीटर प्रति घंटा निकल कर आती है। दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यह प्रतिदिन train चलती है प्लेटफार्म नंबर चौदह से छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस मुंबई के एक स्टेशन से। दोस्तों, मुंबई में अलग अलग स्टेशन हैं, जैसे कल्याण, दादर, थाने, छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस। दोस्तों, यात्रियों की भीड़ को देखते हुए ये स्टेशन अलग अलग बनाए गए हैं। तो आप ये कह सकते हैं कि ये train मुंबई से ही चलती है और मुंबई से चेन्नई को जाती है। मुंबई के ये कौन से स्टेशन से चलती है? तो मुंबई के छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस से चलती है दोपहर के दो बजे। दोस्तों, प्रतिदिन आपको प्लेटफॉर्म नंबर चौदह से मिलेगी और दोस्तों ये अगले दिन आपको मुंबई सेंट्रल प्लेटफॉर्म नंबर एक पर सोलह बज के बीस मिनट शाम को, यानी कि चार बज के बीस मिनट पर पहुंचा देगी। दोस्तों, ये एक मेल और एक्सप्रेस टाइप की train है, जिसके बारे में हम आगे बात करने वाले हैं। इसकी यदि रेटिंग की बात की जाए तो इसकी रेटिंग काफ़ी अच्छी है, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर। यदि इसकी रेटिंग की बात की जाए तो यहाँ पर इसको चार पॉइंट चार की रेटिंग मिली हुई है, जो कि पाँच में से मिली हुई है। यहाँ पर इसकी सफाई की, खाने पीने की और टिकट एबिलिटी सभी को देखकर सेफ्टी जो भी रखे गया है उसमें रेटिंग बहुत ही अच्छी मिली हुई है। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें लगे हुए रैक और कोच की बात कर लेते हैं। तो दोस्तों, इसमें एक पेंट्री कार का डिब्बा होता है बीच में, जिसमें आपके लिए खाना बनाया जाता है। इस, इसमें खाना बनाया इसीलिए जाता है दोस्तों ताकि आपको उस रात सुविधा मिल सके या दिन में खाने की सुविधा मिल सके। इसमें एस वन से लेकर एस एट तक डिब्बे आप देख सकते हैं, जो कि स्लीपर श्रेणी के होते हैं, जहां पर आपको सैन यानी यानी कि सोने की सीट मिलती है बिना एसी वाली। दोस्तों, यहाँ पर आप तीन डिब्बे देख सकते हैं, बी वन से लेकर बी थ्री, जो कि थर्ड एसी के डिब्बे होते हैं। और एक तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सेकंड एसी का एक डिब्बा इसमें लगा रहता है और जनरल का एक डिब्बा पीछे और एक डिब्बा आगे इसमें लगा रहता है, जिसमें आप अनारक्षित टिकट के द्वारा यात्रा कर सकते हैं। तो ये इसकी रैक यानी कि डिब्बों की पोजीशन है, जिसे कि रेलवे आपकी सुविधाओं के अनुसार कभी-कभी चेंज करते रहता है। वैसे तो लगभग लगभग इतने ही डिब्बे लगे रहते हैं। अब आगे बात कर लेते हैं कि ये कौन-कौन से स्टेशनों से होकर जाती है। तो हम स्टार्ट करते हैं कि ये कौन-कौन से स्टेशनों से होकर जाती है। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं कि यहाँ पर स्टेशनों के नाम लिखे गए हैं और साथ में उनके जो कोड दे दिए गए हैं, सी एस एम टी जो कि छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस का कोड है, इसी प्रकार अन्य स्टेशनों के भी कोड इनके साथ दे दिए गए हैं। दोस्तों यहाँ पर बताया गया है कि वह ट्रेन उस स्टेशन पर कौन से टाइम पर आती है और कितने समय बाद वहाँ से चली जाती है। यहाँ पर दिखाया गया है कि कितने देर के लिए रुकती है और यहाँ पर बता दिया गया प्लेटफार्म की संख्या बता दी गई है, प्लेटफार्म नंबर कौन से पे वो ट्रेन आती है और यहाँ पर बताया गया दोस्तों कि वो उस स्टेशन तक आने में कितनी दूरी तय कर लेती है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं छत्रपति महाराज शिवाजी टर्मिनस से, जहाँ से यह ट्रेन जब प्रारंभ होती है प्रतिदिन दोपहर के दो बजे चलती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये प्लेटफार्म नंबर पंद्रह से चलती है और मुंबई दादर सेंट्रल इसका अगला स्टॉपिंग रेलवे स्टेशन होता है, जहाँ पर यह दो बज के बारह मिनट दोपहर के पहुँचती है और तीन मिनट का इसका स्टॉपिंग टाइम है। इसके बाद दो बज के पंद्रह मिनट पर आगे रवाना हो जाती है प्लेटफॉर्म नंबर पाँच से। दोस्तों थाने पहुँचती है इसके बाद दो बज के सैंतीस मिनट पर दोपहर के तीन मिनट यहाँ रुकने के बाद प्लेटफॉर्म नंबर पाँच से तीन मिनट रुकने के बाद रवाना हो जाती है। दोस्तों इसके बाद कल्याण जंक्शन पहुंचती है दोपहर के दो बज के संतावन मिनट पर, तीन मिनट यहाँ भी रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर चार पर। इसके पश्चात दोस्तों करजत जंक्शन पहुंचती है दोपहर के तीन बज के तैंतालीस मिनट पर, दो मिनट के लिए यहाँ भी रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर एक पर। इसके बाद जो इसका अगला स्टॉपिंग स्टेशन होता है वो होता है लोनावला, जहाँ पर यह दो शाम को चार बज के सत्ताईस मिनट पर पहुँचती है। तीन मिनट यहाँ पर रुकने के पश्चात सोलह बज के तीस मिनट शाम को यानी चार बज के तीस मिनट पर प्लेटफॉर्म नंबर एक से रवाना हो जाती है। दोस्तों यहाँ तक यह ट्रेन 126 किलोमीटर की यात्रा पूरी कर चुकी होती है। दोस्तों इसके बाद यह खड़की शाम को पाँच बज के सत्ताईस मिनट पर पहुँचती है, एक मिनट यहाँ भी रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर एक पर। इसके बाद पुणे जंक्शन छः बज के पाँच मिनट पर पहुँचती है, पाँच मिनट के लिए दोस्तों यहाँ रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर छः पर। इसके पश्चात दौंड जंक्शन पहुँचती है शाम को सात बज के पच्चीस मिनट पर, यहाँ पर भी पाँच मिनट के लिए रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर पाँच पर। दोस्तों इसके पश्चात कुर्डवाड़ी यहाँ पर पहुँचती है रात को नौ बज के तैंतालीस मिनट पर और दो मिनट के लिए यहाँ भी रुकती है दो नंबर प्लेटफार्म पर। दोस्तों इसके बाद सोलापुर जंक्शन पहुँचती है रात को ग्यारह बज के दस मिनट पर, यहाँ के भी पाँच मिनट के लिए रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर तीन पर। इसके पश्चात जो इसका अगला स्टॉपिंग स्टेशन होता है दोस्तों, वो होता है कलबुर्गी जंक्शन, जहाँ पर यह रात को एक बज के सात मिनट पर पहुँचती है। तीन मिनट के लिए यहाँ भी रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर दो पर। इसके बाद दोस्तों शाहाबाद पहुँचती है रात को एक बज के अड़तीस मिनट पर, दो मिनट के लिए यहाँ भी रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर दो पर। और इसके पश्चात दोस्तों यह वाड़ी पहुँचती है रात को दो बज के बीस मिनट पर, पाँच मिनट के लिए यहाँ भी रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर दो पर। यहाँ तक यह train 602 किलोमीटर की यात्रा तय कर चुकी होती है दोस्तों। इसके बाद यह यादगीर पहुँचती है दो शाम को, सॉरी दोस्तों, रात को दो बज के अंठावन मिनट पर, दो मिनट के लिए यहाँ भी रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर एक पर। इसके पश्चात यह पहुँचती है कृष्णा। कृष्णा यह रात को तीन बज के तैंतीस मिनट पर आती है, दो मिनट के लिए यहाँ भी रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर एक पर। इसके पश्चात रायचूर पहुँचती है सुबह के चार बज के आठ मिनट पर, दो मिनट रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर एक पर और चार दस पे आगे रवाना हो जाती है। यहाँ तक ये train दोस्तों आप देख सकते हैं 709 किलोमीटर की दूरी तय कर चुकी होती है। अब इसका जो अगला स्टॉपिंग स्टेशन होता है वो होता है मंत्रालयम रोड, जहाँ पर यह सुबह चार बज के चौंतीस मिनट पर आती है, एक मिनट के लिए यहाँ भी रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर एक पर। इसके पश्चात दोस्तों आदोनी पहुँचती है सुबह पाँच बज के आठ मिनट पर, दो मिनट के लिए यहाँ भी रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर एक पर। इसके पश्चात दोस्तों यह गुंतकल जंक्शन पहुँचती है सुबह छः बज के तेईस मिनट पर, दो मिनट के लिए यहाँ भी रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर छः पर। इसके पश्चात दोस्तों गुत्ती जंक्शन पहुँचती है ये छः बज के चौवन मिनट सुबह के, एक मिनट यहाँ भी रुकती है और एक प्ले नंबर प्लेटफार्म पर। दोस्तों इसके पश्चात ताड़ीपत्री पहुँचती है सुबह सात बज के पैंतीस मिनट पर, एक नंबर प्लेटफार्म पर आती है एक मिनट के लिए। दोस्तों इसके पश्चात कोंडापुरम पहुँचती है सुबह आठ बज के चौदह मिनट पर, एक मिनट यहाँ भी रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर एक पर। यहाँ तक यह train नौ सौ छत्तीस किलोमीटर की यात्रा जो है वो तय कर चुकी होती है। कोंडापुरम के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं यह train मुचनूर पहुँचती है, मुदनूर मुदनूरू पहुँचती है दोस्तों सुबह आठ बज के उनतालीस मिनट पर, एक नंबर प्लेटफार्म पर एक मिनट के लिए रुकती है। इसके पश्चात यरगुंटला पहुँचती है आठ बज के अंठावन मिनट पर, दो मिनट के लिए यहाँ भी रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर एक पर। दोस्तों इसके बाद कमलापुरम सुबह नौ बज के अट्ठारह मिनट पर पहुँचती है, दो मिनट के लिए यहाँ भी रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर एक पर। इसके पश्चात कड़प्पा देख सकते हैं आप सुबह नौ बज के अड़तीस मिनट पर आती है, दो मिनट के लिए यहाँ भी रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर एक पर। इसके पश्चात यहाँ नंदलूरू सुबह दस बज के अट्ठारह मिनट पर आती है, दो मिनट के लिए यहाँ भी रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर एक पर। इसके बाद दोस्तों ये train राजमपेटा पहुंचती है सुबह दस बज के तैंतीस मिनट पर और दो मिनट के लिए यहाँ भी रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर एक पर। दोस्तों, इसके बाद जो इसका अगला स्टॉपिंग स्टेशन होता है वो होता है कोंडूरू, जहाँ पर यह पहुँचती है सुबह ग्यारह बज के तीन मिनट पर, दो मिनट के लिए यहाँ भी रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर एक पर। इसके पश्चात रेणुगुंटका जंक्शन दोपहर के बारह बज के पचास मिनट पर आती है, पाँच मिनट के लिए यहाँ भी रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर एक पर। इसके बाद दोस्तों युत्तूर पत्तूर सॉरी पुत्तूर जंक्शन पुत्तूर इस दोपहर के एक बज के अट्ठारह मिनट पर आती है, दो मिनट के लिए यहाँ भी रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर तीन पर। दोस्तों पुत्तूर के बाद तिरुतनी पहुँचती है दोपहर के एक बज के तिरपन मिनट पर, दो मिनट के लिए यहाँ भी रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर तीन पर। और इसके बाद दोस्तों अरंकोणम पहुँचती है दोपहर के दो बज के तीस मिनट पर और पाँच मिनट के लिए यहाँ भी रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर पाँच पर। और दोस्तों इसके बाद पेरम्बर पेरम्बूर पहुँचती है दोपहर के तीन बज के तेईस मिनट पर और दोस्तों यहाँ भी दो मिनट के लिए रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर एक पर। दोस्तों यहाँ तक यह ट्रेन बारह सौ बहत्तर किलोमीटर की यात्रा तय कर चुकी होती है। और जो इसका अगला स्टॉपेज होता है दोस्तों वो होता है पेरम्बूर के बाद इसका जो अगला स्टॉपिंग स्टेशन होता है चेन्नई सेंट्रल, जिसका एम ए एस जो कोड दिया गया है। यहाँ पर यह ट्रेन का राइट टाइम पहुँचने का शाम को चार बज के बीस मिनट है, यानी कि सोलह बीस यहाँ पर दिया गया है। सोलह बीस शाम के चार बज के बीस मिनट होते हैं। यहाँ पर यह प्लेटफॉर्म नंबर एक पर इसको लाया जाता है दोस्तों। यहाँ तक ये ट्रेन बारह सौ अठहत्तर किलोमीटर की यात्रा तय कर चुकी होती है, बहु विभिन्न स्टेशनों पर रुकती हुई। तो दोस्तों ये थी इस ट्रेन के बारे में जानकारी। यदि आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो और वापस जो कि चेन्नई सेंट्रल से मुंबई की ओर वापस ट्रेन आती है, यही Chennai express ग्यारह जीरो बयालीस, उसके बारे में यदि जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो अगली वीडियो ज़रूर देखें। यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आपको इसी टाइप की और अन्य रोचक वीडियो व ट्रेनों के बारे में और अधिक जानकारी प्राप्त होती रहे। धन्यवाद।